हम लोगों ने पहले दिन से संकल्प लिया था कि निप्ति की प्रक्रिया अगर इमानदारी पूर्वक आगे नहीं बढ़ पा रही यह युवाओं के साथ खिलवाड़ है अपनी प्रतिवा को प्लाइन करने के लिए मजबूर करता है एक राष्टिय पाप है अगर युवा के साथ अन्याई होता है और जो भी पहले दिन से हम लोगों ने तै किया है कि युवाओं के जीवन और उनके भोश्चे के साथ जो खिलवाड़ करेगा हम लोग भी जीरो टॉल्मेंस की नीति को अपना करके उन तत्तों से उतनी ही सक्ति और कठोर तम तरीकी से निपटने का काम करेंगे जो हमारी युवाओं की भोश्चे के साथ खिलवाड़ करने का तुस्थाज करेगा है और सरकार ने तो कारवाई प्रारंब की है प्रारंब में भी की थी अब फिर एक बार और कारवाई हम लोग करने जा रहे हैं उसी लोगों को खिला क्योंकि हम लोग टखनी को अपयोंग करते हैं तो हम लोगों कि समानी ही वे तत्व मघिझे कप्योंगे करने लगते हैं कभी-कभी मैं सोचता हूँ कि अगर वे लोग भी अगर सकारात्मक सोच रखते तो संभाता गलत काम नहीं करते अच्छी दिसा में आगे बढ़ते खुसाल का जीवन डिकीद करते लेकिन अब वे ना घर के रहेंगे ना घाट के रहेंगे क्योंकि अब तो सरकार जब अपनी कारवाई कर रही है तो बहुत बड़ी कारवाई हम लोग ऐसे तत्तों के खलाब करेंगे जो युमाओं के बहुत से के साथ खिलवाड करेंगे और कारवाई भी ऐसी होगी क्योंकि हम लोग जब कारवाई करते हैं तो उसको एक ऐसा प्रस्तूत करते हूं नजीर बन जाए नजीर बनवाएंगे दोस्तों को इसके सामने वो धरन प्रस्तूत करवाएंगे